नमस्कार दोस्तों, Brightknowledge-Healthy Living channel में आपका फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम suji ke fayde के बारे में चर्चा करेंगे। इससे पहले कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नवीनतम वीडियो के लिए घंटी आइकन को टैप करें। suji की परिभाषा और भारतीय रसोई में उपयोग। suji, जो कि दूधी गेहूं से प्राप्त होती है, एक आम भारतीय रसोइयों में इस्तेमाल होने वाली प्रमुख खाद्य सामग्री है। यह आटे की कच्ची दाना को पीसकर प्राप्त की जाती है और इसका उपयोग विभिन्न प्रकार की खाद्य पदार्थों बनाने में होता है। लोकप्रियता और बहुमुखीता। suji भारतीय रसोइयों में अपनी लोकप्रियता और बहुमुखीता के कारण पहचानी जाती है। इसकी अनगिनत विधियों के उपयोग से यह हर व्यंजन को स्वादिष्ट बनाने का कारण बनती है, चाहे बड़ा उत्सव हो या छोटा घरेलू भोजन। suji आमतौर पर हर महीने भारतीय परिवारों की रसोई में खिली रहती है। लेख का उद्देश्य। इस लेख का उद्देश्य suji के सेवन के विभिन्न पहलुओं को समझना है और यह जानना है कि इसका नियमित सेवन हमारे शरीर पर कैसे प्रभाव डालता है। suji की भूमिका को समझकर हम इसके सेहत से जुड़े फायदे और बाधाएं समझ सकते हैं, जिससे आम जनता इसे सही तरीके से अपने आहार में शामिल कर सके। suji का परिचय। suji, जिसे दूधी गेहूं से बनाया जाता है, एक अद्वितीय और पौष्टिक आटा है जो भारतीय रसोइयों में व्यापक रूप से प्रयुक्त होता है। यह आटा कच्चे गेहूं को पीसकर बनता है और इसका उपयोग विभिन्न विधियों से बनाई जाने वाली विविध व्यंजनों में किया जाता है। suji की विशेषताएं। पौष्टिकता। suji में विटामिन्स और मिनरल्स की अच्छी मात्रा होती है जो शारीरिक स्वास्थ्य के लिए आवश्यक हैं। ऊर्जा सोती। suji भारतीय भोजन में एक महत्वपूर्ण ऊर्जा स्रोत होती है और इसे सुबह के नाश्ते में शामिल करना शारीरिक ऊर्जा को बढ़ावा देता है। स्वाद में विविधता। suji को विभिन्न व्यंजनों में उपयोग करने की विशेषता इसे बनाए रखती है, जैसे कि उपमा, हलवा और suji का डोसा। suji का उपयोग नाश्ते में। suji का उपयोग अक्सर नाश्ते में बनाए जाने वाले उपमा, दलिया या suji का चीला बनाने में होता है। मिठाइयों में हलवा, लड्डू और suji के गुलाब जामुन जैसी मिठाइयों के लिए भी suji का उपयोग किया जाता है। पकोड़ों में suji को चना दाल और मसूर दाल के साथ मिलाकर पकोड़े बनाने में भी उपयोग किया जा सकता है। संक्षेप में, suji एक सामान्य दिनचर्या में भारतीय रसोइयों का अभिन्न हिस्सा है और इसका सेवन सेहत के लाभों के साथ-साथ विविध और स्वादिष्ट भोजन बनाने में भी सहायक है। suji लगभग हर भारतीय किचन में आसानी से मिल जाती है। पोषक तत्वों से भरपूर suji स्वादिष्ट होने के साथ सेहत के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होती है। इसमें प्रोटीन, फाइबर, आयरन, कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से आप कई गंभीर बीमारियों से बच सकते हैं। यह पाचन को स्वस्थ रखने के साथ वजन कम करने में भी मदद करती है।
तो आइए जानते हैं आप इसे डाइट में किस तरह से शामिल कर सकते हैं और इसके क्या फायदे हैं। वजन घटाने से लेकर हड्डियों को स्वस्थ रखने तक suji के हैं गजब के फायदे। suji सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद मानी जाती है। इसमें वो ज़रूरी सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं जो सेहत के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। यह आपको किचन में आसानी से मिल जाएगी। इसका इस्तेमाल कर आप कई स्वादिष्ट डिशेज बना सकते हैं। यह हड्डियों को स्वस्थ रखने में मदद करती है। इसके अलावा suji हार्ट के लिए भी फायदेमंद है। वजन घटाने से लेकर हड्डियों को स्वस्थ रखने तक suji के हैं गजब के फायदे। वजन कम करने में मदद करती है। suji suji में प्रोटीन, फाइबर, आयरन और कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। suji एनर्जी बढ़ाने में मदद करती है। पोषक तत्वों से भरपूर suji इम्यूनिटी मजबूत करने में भी मदद करती है। suji लगभग हर भारतीय किचन में आसानी से मिल जाती है। पोषक तत्वों से भरपूर suji स्वादिष्ट होने के साथ सेहत के लिए भी काफ़ी फायदेमंद होती है। इसमें प्रोटीन, फाइबर, आयरन, कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसका सेवन करने से आप कई गंभीर बीमारियों से बच सकते हैं। यह पाचन को स्वस्थ रखने के साथ वजन कम करने में भी मदद करती है। तो आइए जानते हैं आप इसे डाइट में किस तरह से शामिल कर सकते हैं और इसके क्या फायदे हैं। शरीर को ऊर्जावान रखे। suji शरीर में ऊर्जा बढ़ाने में मदद करती है। इसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होती है जिससे एनर्जी बूस्ट होती है। आप अपने मनपसंद के अनुसार suji से कोई मीठा या नमकीन डिश बना सकते हैं। suji से बनी डिश में कुछ सब्जियां भी मिला सकते हैं जो स्वादिष्ट होने के साथ सेहत के लिए भी फायदेमंद साबित होगा। हड्डियों को स्वस्थ रखने में सहायक suji आपकी हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए काफी फायदेमंद है। इसे खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। इसमें फास्फोरस, जिंक और मैग्नीशियम होता है जो नर्वस सिस्टम के लिए आवश्यक है। दिल की सेहत के लिए फायदेमंद suji में प्रचुर मात्रा में सेलेनियम पाया जाता है जो संक्रमण को रोकता है। इससे इम्यूनिटी भी मजबूत होती है जिससे आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। यह दिल के स्वास्थ्य के लिए भी बेहद फायदेमंद है। एनीमिया से बचाता है। suji आयरन का समृद्ध स्रोत है। यह शरीर में खून की कमी दूर करता है। आयरन से भरपूर आहार एनीमिया के मरीजों के लिए काफी आवश्यक है। खून की कमी दूर करने के लिए आप suji से बनी डिश खा सकते हैं। और ये रहा आज का ज्ञान का सफर, उज्जवल ज्ञान परिवार। कैसा लगा आपका ये वीडियो? अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर से लाइक बटन पर क्लिक करें, विशिष्ट टिप्पणियों में अपने विचार बताएं और अपने दोस्तों के साथ इस ज्ञान का आनंद उठाएं। याद रखें, ज्ञान से ही शक्ति आती है और उज्जवल ज्ञान पर हम आपको स्वस्थ और खुश रहने के लिए सहायक बनाने के लिए पूरी कोशिश करते हैं। वीडियो को देखते रहें, आपके साथ और नए ज्ञान भरते रहें। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे भविष्य के ज्ञान से भरे हुए वीडियो को ना छोड़ें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद आपका इस समय देने के लिए। स्वस्थ रहिए, ज्ञान बनाइए और चमकाते रहिए। आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।